बदमाशों का आतंक बहादुर गण में इतना बढ़ता जा रहा है कि आए दिन बदमाश कोई न कोई वारदात अंजाम दे रहे हैं कुछ ऐसा ही मामला सामने आया बहादुर गण में जहां बदमाशों ने बंदूग के बल पर एक यूवक से गाड़ी छीनने की कोशिश की और उसके विरोध करने पर यूवक पर फाइरिंग करते हुए वहां से रफू चकर हो गए फिलाल पुलिस ने मामला दर्च कर लिया है सीज़ी टीवी की फुटेज के आधार पर मामले की तफ्तीश भी शुरू कर दी गई है बेखौफ बदमाशों का अतंक इन दिनों इतना बढ़ता जा रहा है कि हालात अब ये हैं कि लोग डर के साई में चीने को मजबूर है करने पर उस पर फारिंग कर डाने दरसल रात करीब 11 बजे शहीद ब्रिगेडियर होश्यार सिंग मेट्रो स्टेशन के पास तीन बदमाश गाड़ी चीन कत्परार हो गए वहीं गाड़ी चालक गौरव ने जब गाड़ी चीनने का विरोध किया तो उसे गोली मार कर खायल कर दिया फिलाल गौरव का इलाज शहर के नीजी अस्पताल में चल रहा है बोदर डॉक्टर मनी शेर्मा ने बताया कि खायल की हालत फिलाल अभी ठीक है मैं पुलिस ने मामला धर्ज कर लिया है और CCD फुटिज भी पुलिस ने खंगाली शुरू कर दी है तो फिर ओव्यकली कोई भी भार जाएगा देखने की हुआ के जैसे मैं भार उतरा उन्होंने एक तो बर्तमीजी से बात की गाले देने लगे पूछने लगे तू कोन है गहां से है मैंने बताई कि मैं किस दाहों से हूँ करीब गोली लगी थी करीब गयारा वजे के आसपास कुछ अग्यात हमलावरों ने उसको मैट्टो स्टेशन के आसपास उसको हमला किया और उसके हाथ में गोली लगी थी भी लगी जिसका के ब्रह्मशक्ति संजीवनी असपताल में अमर्जिंसी में ओप्रेशन तुरंत कर दिया गया और अब यूवक स्टेवल है हाला कि असपताल में दाखिल है और कुछ दिन तक उसका इलाज चलेगा जो अपनी गाड़ी में बैठा था था उसको उपर कुछ अग्यात हमलावरों ने गाड़ी चीन ली उससे और गोली उस टाइम पे उसको लगी है तीन चार वायर हुए थे एक गोली उसको हाथ में लगी है बेखौफ वदमाशों के बढ़ते आतंग की वज़े से आए दिन ऐसी वारदाते सामने आ रही है बाव जोदेस के पुलिस के हाथ अभी तक खाली है वह लूट केस मामले में भी पुलिस जल्द कारवाई की बात कह रही है जनता टीवी के लिए बाहदुर्गर से प्रवीन धनकर की रिपोर्ट